Hello guys, welcome to our channel CollegeTpoint. तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम वो सारे कॉलेजेस को देखने वाले हैं जिनकी फीस स्ट्रक्चर काफी कम है, चार साल के इन्वेस्टमेंट काफी कम है और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काफी गजब का है। और ट्रस्ट मी, जब मैं इस कंटेंट पे रिसर्च कर रहा था तो बहुत सारे ऐसे कॉलेज मिले जो कि उतने पॉपुलर नहीं थे बट डिसेंट सा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट था, because बहुत सारे ऐसे प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं पहले से जो कि इतना हाइप क्रिएट कर देते हैं कि हाईएस्ट पैकेज ये गया है, एवरेज पैकेज ये गया, कि ये सारे कॉलेज कहीं ना कहीं अंडररेटेड रह जाते हैं। तो इसमें बहुत सारे आपको ऐसे कॉलेज देखने को मिलेंगे जो अंडररेटेड है। एक मैंने कंटेंट में एक कैपिंग सेट किया कि तीन लाख बिलो जिन इंस्टीट्यूट का फीस है उसी को कवर किया जा रहा है और इसमें सारे के सारे गवर्नमेंट कॉलेज ही फॉल कर रहे थे, कोई भी प्राइवेट कॉलेज का इतने तक का फीस नहीं रहता है। तो बिना देर किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। At number twelve position Deen Bandhu Chhotu Ram university of science and technology, D crust के नाम से ये कॉलेज जाना जाता है। हरियाणा सोनीपत में ये कॉलेज है। जेईई मेन रैंक के बेसिस पे यहाँ पे एडमिशन होता है, बट आपको हरियाणा की Counselling में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा जो कि एच एस टी ई एस के नाम से पॉपुलर है। वहीं हम फी स्ट्रक्चर को देखें तो one lakh seventy five thousand के अंदर इसका चार साल का टोटल इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट रहता है एंड हॉस्टल इन्वेस्टमेंट फिफ्टी थाउजेंड के अंदर, मतलब ढाई लाख के आसपास आपका बीटेक कंप्लीट हो जाएगा। और जब placement स्टैट को देखेंगे तो जो एवरेज पैकेज ट्वेंटी ट्वेंटी टू का रहा वो फोर पॉइंट फाइव लाख के अप्रॉक्स गया था, वहीं हाईएस्ट पैकेज सेवन पॉइंट फाइव सेवन लाख तक रहा था। अब डिटेल्ड स्टैट तीन से पांच सालों का देखना है तो CollegeTpoint का एप्लीकेशन यूज करो। जितने भी कॉलेजेस यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं मैक्सिमम कॉलेजेस आपको वहां पे मिलेंगे विथ अ डिटेल्ड placement, कौन कौन सी कंपनियां आई, कितने का पैकेज ऑफर किया, पिछले तीन सालों से पांच सालों का स्टैट, साथ ही साथ क्या राउंड वाइज कट ऑफ रहा, ताकि आपको पता चल सके कि आपके रैंक पे वो कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता है या कहां तक उस कॉलेज का रैंक जाता है। वही अगर हम कट ऑफ को देखें तो कट ऑफ में यहाँ पे आपको कंप्यूटर साइंस engineering के लिए फिफ्टी थाउजेंड के अंदर रैंक रखना पड़ेगा। वहीं अगर आप इस कॉलेज में बस एडमिशन लेना चाह रहे हो तो लास्ट ईयर सिक्स टू सेवन लाख तक भी ये कॉलेज चला गया था। डिटेल आप देख सकते हो CollegeTpoint पे। नंबर इलेवंथ पे आता है Maulana Abul Kalam Azad university of technology. ये बेसिकली wbjee एग्जामिनेशन के थ्रू एडमिशन लेता है और wbjee इसकी Counselling भी कंडक्ट करता है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जितने भी wbjee के पॉपुलर कॉलेज है वो इसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है, तो काफी डिसेंट सा यूनिवर्सिटी है। वहीं अगर हम फी स्ट्रक्चर की बात करें तो दो लाख के अंदर आपका पूरा चार साल का इन्वेस्टमेंट रहेगा इंस्टीट्यूट का। और जो placement स्टैट रहा वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, एवरेज पैकेज फोर लाख का, मीडियन पैकेज जो रहा मैक्सिमम पैकेज सॉरी थर्टी फाइव लाख का और मीडियन पैकेज फोर पॉइंट फाइव लाख का। तो आपका दो लाख के इन्वेस्टमेंट पे फोर पॉइंट फाइव लाख का आपका रिटर्न मिल रहा है, that is very good and college भी काफी डिसेंट सा है, आप इसके बारे में एक बार सोच सकते हो। wbjee का एग्जामिनेशन आपको देना पड़ेगा इसके लिए। वही अगर हम कट ऑफ की बात करें तो wbjee में जो आपका रैंक रहना चाहिए वो फिफ्टी फाइव हंड्रेड के अंदर है, तो C S I T related branch आपको यहाँ पे मिल जाएगा।
अब नंबर टेंथ पोजीशन पे आता है कल्याणी Government Engineering College. ये भी सेम wbjee के अंदर ही आता है, तो wbjee का एग्जामिनेशन आपको देना होगा और Counselling भी wbjee ही कंडक्ट करता है। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका सिक्सटी थाउजेंड के अंदर फीस स्ट्रक्चर, मतलब चार साल का इन्वेस्टमेंट सिक्सटी थाउजेंड के अंदर रहेगा। वहीं अगर हम placement स्टैट को देखें तो placement स्टैट में हंड्रेड परसेंट बच्चे यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे with the median package four lakh. तो साठ हजार के इन्वेस्टमेंट में चार लाख का मीडियन पैकेज, क्या जबरदस्त रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आप कह सकते हो इस कॉलेज का है। वही अगर हम कट ऑफ की बात करें तो wbjee में सी एस I T के लिए आपको दो हज़ार के अंदर रैंक रहना चाहिए। कोई भी ब्रांच के साथ अगर मूव करें तो पाँच हज़ार के अंदर रैंक है, तो चांस है कि ये कॉलेज आपको मिल जाए। अगले नंबर पे आता है Jabalpur engineering college. ये कॉलेज जेईई मेन रैंक के बेसिस पे एडमिशन लेता है, बट आपका जो Counselling है वो mpdte के थ्रू होता है, मतलब मध्य प्रदेश के अंदर कॉलेज है तो मध्य प्रदेश का जो स्टेट Counselling होता है उसके थ्रू ही ये कॉलेज मिलता है आपको। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो ओवरऑल जो आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा वो वन लाख के अंडर का रहेगा। वही placement स्टैट को देखें तो 94% स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे with the median package 4.41 lakh. One lakh के इन्वेस्टमेंट में 4.41 लाख का मीडियन पैकेज काफी डिसेंट सा आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कह सकते हो। वही अगर हम कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ में आपको C S I T related branch चाहिए तो नाइन्टी थाउजेंड के अंदर रैंक रखना पड़ेगा। वहीं अगर आप कोई भी ब्रांच के साथ मूव करना चाह रहे हो तो फोर लाख के अंदर अगर आपका रैंक है तो देयर इज अ चांस कि ये कॉलेज आपको मिल जाए। अगले नंबर पे आता है Bundelkhand institute of engineering and technology. ये बेसिकली जेईई मेन रैंक के बेसिस पे लेता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में कॉलेज है तो आपको यूपीएस डबल ई का Counselling कंडक्ट करना होगा, जो स्टेट लेवल यूपी का Counselling होता है उसमें आपको बैठना पड़ेगा। वहीं अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका दो लाख के अंदर इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट हो रहता है। वहीं अगर आप हॉस्टल फीस की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड के अंदर आपका चार साल का इन्वेस्टमेंट रहेगा हॉस्टल का। Placement स्टैट को देखें तो सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे with a maximum package sixty four lakh and the median package six lakh. वहीं अगर हम कट ऑफ की बात करें तो जेईई मेन में अगर आपका सेवेंटी थाउजेंड के अंदर रहेंगे तो C S I T related branch आपको मिल जाएगा। वहीं अगर आप लास्टली इस कॉलेज को चाह रहे हैं तो वन लाख सेवेंटी थाउजेंड के अंदर रैंक है तो आपका मोस्ट प्रोबेबली ये कॉलेज मिल जाए। अब इतनी सारी Counselling में आपका बेस्ट चांस क्या बन सकता है, उसके लिए CollegeTpoint का आप कॉलेज प्रिडिक्टर यूज करो, जहां पे प्रिडिक्टर आपको एनालाइज करके बता देगा कि आपको आपके रैंक पे बेस्ट पॉसिबल कॉलेजेस उस Counselling में कौन कौन सा मिल सकता है। और पिछले तीन सालों से पांच सालों के स्टैट को कंपेयर करके ये प्रिडिक्टर चलता है, जो कि मार्केट में अभी तक कोई भी प्रिडिक्टर ऐसा नहीं करता है। वहीं पे अगर आप कोई ब्रांच के साथ देखना चाह रहे हो तो स्पेसिफिक ब्रांच का आप फिल्टर लगा लोगे, फिल्टर लगा के देख सकते हो कि आपको उस ब्रांच के साथ कौन कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं। और वहीं पे विद इन अ वन क्लिक आप उसके पिछले तीन सालों से पांच सालों के स्टैट को देख सकते हो, राउंड वाइज उसकी क्या कट ऑफ रही और fee structure return on investment क्या है कॉलेज का, आप विद इन वन क्लिक कर सकते हो। तो कोई भी एक्स्ट्रा एफर्ट के बिना एक्यूरेसी के साथ आप अपने कॉलेज को प्रिडिक्ट कर सकते हो। डेफिनेटली जाके इस टूल को ट्राई करो। अगले नंबर पे आता है institute of engineering and technology DAV. ये एमपी के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर कॉलेज है, तो जेईई मेन रैंक के बेसिस पे ही एडमिशन होता है, बट आपको जो Counselling कंडक्ट करना पड़ेगा, वो mpdte का Counselling जो मध्य प्रदेश स्टेट Counselling होता है उसमें बैठना पड़ेगा। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो तीन लाख के अंदर आपका इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट रहता है। वहीं placement स्टैट को देखें तो क्या गजब का इसका placement स्टैट रहा। अगर हम प्लेस्ड परसेंट की बात करें तो 81% के अप्रॉक्स स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे। 57 लाख का हाईएस्ट पैकेज रहा यहाँ से और जो मीडियन पैकेज रहा 6.20 लाख। आप बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज को सर्च करते रह जाओ, इतना मीडियन पैकेज आपको कहीं पे देखने को नहीं मिलेगा, मतलब मोस्ट ऑफ द colleges में देखने को नहीं मिलेगा जितना डिसेंट सा ये मीडियन पैकेज दे रहा है और गवर्नमेंट कॉलेज होते हुए दे रहा है। वही अगर हम कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ में आपका रैंक 50,000 के अंदर है जेईई मेन में, तो C S I T related branch मिल जाएगा। लास्ट क्लोजिंग रैंक की बात करें तो एक लाख सत्तर हजार के अंदर आपका रैंक है, देर इज ए चांस कि ये कॉलेज में आपको एडमिशन मिल जाए। नेक्स्ट पोजीशन पे आता है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। ये कॉलेज अपना खुद का एंट्रेंस लेता है और Counselling भी खुद ही कंडक्ट करता है, जो कि A M U triple E के नाम से जाना जाता है। वही अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो ओवरऑल आपका टू लाख के अंदर इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट रहेगा और जो placement स्टैट रहा इस कॉलेज का, जो 100% स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे विद द मीडियन पैकेज 5.50 लाख, तो काफी डिसेंट सा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है इस कॉलेज का। नेक्स्ट पोजीशन पे आता है JMI Jamia Millia Islamia university. इसके अंदर जो engineering college है काफी डिसेंट सा कॉलेज, जेईई मेन रैंक के बेसिस पे लेता है, बट अपनी खुद की Counselling ये कंडक्ट करता है, तो आपको इसके सेपरेट Counselling में पार्टिसिपेट करना होगा। वहीं अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो वन लाख के अंदर आपका इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट रहेगा और जो placement स्टैट रहा इस कॉलेज का 98% के अप्रॉक्स बच्चे यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे 2022 में विद द मीडियन पैकेज 7.5 लाख, तो काफी जबरदस्त का placement रहता है इस कॉलेज का। बस यहाँ पे एक थोड़ा सा आप ये पॉइंट कह सकते हो कि यहाँ पे रिजर्वेशन सिस्टम ज्यादा देखने को मिलता है, मतलब मुस्लिम कैंडिडेट को ज्यादा रिजर्वेशन मिलता है तो जनरल कैंडिडेट कहीं ना कहीं थोड़ा पीछे रह जाते हैं इस कॉलेज में। कंप्यूटर साइंस का जब एवरेज पैकेज की बात करते हैं तो अप्रॉक्स 10 लाख के एवरेज पैकेज इस कॉलेज का रहता है। वहीं अगर हम कटऑफ को देखें तो जनरल कैंडिडेट को 35,000 के अंदर रैंक रखना पड़ेगा for getting C S I T related branches. वहीं अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाह रहे हो कोई भी ब्रांच के साथ तो 80,000 के अंदर आपको रैंक रखना पड़ेगा, तो देर इज ए चांस कि ये कॉलेज आपको मिल जाए। नेक्स्ट पोजीशन पे आता है USICT University School of Information Communication and Technology. काफी जबरदस्त कॉलेज है बिकॉज इसकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर आप टॉप प्राइवेट कॉलेज को भी देखोगे तो वैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड नहीं कर सकता और टॉप नॉच लोकेशन पे ये कॉलेज है। मतलब आप द्वारिका के मेन सेंटर में, दिल्ली के द्वारिका के मेन सेंटर में कॉलेज है, मेट्रो स्टेशन से आपका डिस्टेंस हार्डली 500 मीटर का पड़ता है और एनएसयूटी से 3 से 4 किलोमीटर के डिस्टेंस पे ये कॉलेज है। काफी अच्छा कल्चर इस कॉलेज में देखने को मिलता है और गवर्नमेंट कॉलेज है ये और IPU के मेन कैंपस से भी ये पॉपुलर है। मेन रैंक के बेसिस पे यहाँ पे एडमिशन होता है, बट आपको IPU के Counselling में बैठना होगा, तो IPU की सेपरेट फॉर्म निकलती है जिसमें बहुत सारे कॉलेजेस आते हैं, उसकी भी डिटेल्ड वीडियो आएगी। तो IPU यूनिवर्सिटी के अंदर ये पहले नंबर पे कॉलेज आता है। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो 3 लाख के अंदर आपका ओवरऑल इन्वेस्टमेंट रहता है। और यहाँ पे एक बहुत कॉमन सा कंफ्यूजन देखने को मिलता है कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये केवल बीटेक प्लस एमटेक कोर्स के लिए ही, डुअल डिग्री कोर्स के लिए ही कॉलेज है। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप परस्यू करना चाहते हो बीटेक प्लस एमटेक तो कर सकते हो, अदरवाइज आप बीटेक करके भी placement ले सकते हो और टॉप नॉच यहाँ का placement रहता है। अगर वहीं हम placement स्टैट की बात करें तो अप्रॉक्स 80% स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे With a median package ten lakh. Ten lakh आप बहुत सारे colleges, top top private colleges को देख लो, टेन लाख का मीडियन पैकेज नहीं जाता है भाई साहब जो इस कॉलेज का जा रहा है इतने कम फीस में। वही अगर हम बात करें एवरेज पैकेज की तो एवरेज पैकेज 12 लाख का यहाँ से रहा था 2022 में एंड हाईएस्ट पैकेज 45 लाख का। अगर हम कट ऑफ की बात करें तो ओवरऑल आपका 22,000 के अंदर रैंक है तो C S I T related branch आपको मिल जाएगा। आप इसी के साथ मूव करना चाहते हो तो 28,000 के अंदर आपको रैंक रखना पड़ेगा। और इसके बाद भी बहुत सारी चीजें होती हैं, इसके बाद भी Counselling स्टॉप नहीं होता, आगे चलते रहता है और हाई हाई रैंक्स तक भी कॉलेजेस जाते हैं। मैंने एक डिटेल्ड वीडियो आईआईटी पे बनाया कि किस तरीके से आईआईटी की भी सीटें वैकेंट रह जाती है, डेफिनेटली उसको जाके देखना, तब आपको समझ में आएगा कि जो कट ऑफ हमें शो कराया जाता है या जो कट ऑफ हमें शो होता है बस उतनी तक कहानी नहीं होती, उसके भी आगे कहानी चलती है। नेक्स्ट पोजीशन पे आता है क्लस्टर इनोवेशन सेंटर, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर कॉलेज आता है। बेसिकली दो engineering के कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आते हैं, एक दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी जो जैक दिल्ली के थ्रू अपने एडमिशन को लेता है, बट ये कॉलेज इस साल से सीयूईटी के बेसिस पे, एग्जामिनेशन के बेसिस पे एडमिशन लेगा अपनी सेल्फ Counselling करके। और फी स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका 50,000 के अंदर पूरा बीटेक कंप्लीट हो जाता है। और मात्र ये सिंगल ब्रांच ऑफर करता है, information technology with mathematical innovation with 50 seats. But भाई साहब क्या तगड़ा कॉलेज है, मतलब एंटरप्रेन्योरशिप के लिए जबरदस्त कॉलेज माना जाता है। तो placement स्टैट की बात करें तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो होते हैं वो एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स में ही जाते हैं, बट जो अप्रॉक्स आप कह सकते हो जो मीडियन पैकेज इस कॉलेज का रहता है वो 10 लाख के अप्रॉक्स रहता है या उससे भी अबव रहता है। एक्चुअल फैक्ट डेटा तो कहीं पे भी अवेलेबल नहीं था, बट जो इस कॉलेज का रिव्यू है, जो इस कॉलेज का रेटिंग और जो जिस तरीके का बच्चे रिव्यू किए हुए हैं, तो नो डाउट इस कॉलेज का आराम से 10 लाख के अबव आपको मीडियन सैलरी पैकेज देखने को मिल जाता है। अब आते हैं नंबर सेकंड कॉलेज पे, any guesses? University of Calcutta. काफी डिसेंट सा कॉलेज है और जो वेस्ट बंगाल से बिलोंग नहीं करते कह सकते हो अंडररेटेड कॉलेज है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस कॉलेज के बारे में मालूम नहीं है। बट जब हम इसके रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट को देखेंगे तो क्या दिमाग हिल जाएगा, क्या जबरदस्त रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है इस कॉलेज का। अगर हम एग्जामिनेशन मोड की बात करें, wbjee के थ्रू यहाँ पे एडमिशन होता है और आपको wbjee की Counselling में ही बैठना होगा। फी स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका 50,000 के अंदर जो है वो 4 ईयर जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाता है। वहीं अगर हम हॉस्टल फीस की बात करें तो 10,000 के अंदर हॉस्टल फीस। जो placement स्टैट 2021 का रहा है, 100% स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे विद अ मीडियन पैकेज 9.03 लाख। 50,000 के इन्वेस्टमेंट में आपका 9 लाख के अप्रॉक्स मीडियन पैकेज इस कॉलेज का लग जाता है। और ये 2021 का स्टैट है, मोस्ट प्रोबेबली 2022 का जब स्टैट आएगा तो नो डाउट इससे कहीं ज्यादा हाई ही मीडियन पैकेज रहेगा। अगर हम कट ऑफ की बात करें तो आपका wbjee में 1000 के अंदर रैंक है तो computer science and information technology related branch आपको मिल जाएगा यहाँ पे। वहीं अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो 4500 के रैंक के अंदर आपको ये कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। नो डाउट आपको बहुत सारे यहाँ पे wbjee के कॉलेजेस भी देखने को मिल रहे हैं, तो CollegeTpoint का जाके प्रिडिक्टर टूल यूज करो wbjee का और देखो आपको आपके रैंक पे या आप कितने तक रैंक रखो जो एक डिसेंट सा आपको कॉलेज मिल जाए। आती है फर्स्ट पोजीशन की बारी और नो डाउट बहुत सारे लोगों को पता होगा कि फर्स्ट पोजीशन पे कौन सा कॉलेज आने वाला है।
और ये इंडिया का best return on investment college है, मतलब आप number one return on investment college को देखते हो तो ये कॉलेज का नाम सबसे पहले आता है, none other than Jadavpur university. इस कॉलेज में एडमिशन आपको wbjee के थ्रू मिलता है और Counselling भी wbjee के थ्रू ही कंडक्ट करना होता है। फी स्ट्रक्चर की बात करें तो ओवरऑल पंद्रह हजार के अंदर आपका चार साल का पूरा इन्वेस्टमेंट, मतलब पर ईयर मान के चलो तीन से चार हजार का आपका पर ईयर का इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट रहेगा। वहीं अगर हम हॉस्टल की बात करें तो दस हजार के अंदर हॉस्टल इन्वेस्टमेंट आपका रहेगा चार साल का। Placement स्टेट रहा जो इस कॉलेज का, आप किसी भी कॉलेज से कंपेयर कर लो, दूर दूर तक भी ऐसा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देखने को नहीं मिलेगा। 99% स्टूडेंट यहाँ से प्लेस्ड हो गए थे विद मीडियन सैलरी 10 लाख और CSIT के साथ अगर आप परस्यू कर रहे हैं इस कॉलेज में तो 20 लाख प्लस का एवरेज पैकेज रहता है और हाईएस्ट पैकेज 2022 का जो रहा वो 1.8 करोड़ का रहा। और इसके placement स्टैट को देख के कुछ बोला ही नहीं जा सकता। बात करें इसके कट ऑफ की तो जिस तरीके का फार placement स्टैट उसी तरीके का आपको कट ऑफ देखने को मिलता है। CSIT ब्रांच के लिए आपको wbjee में 300 के अंदर रैंक रखना पड़ेगा और आप आउटसाइड वेस्ट बंगाल हो तो आपको 100 के अंदर रैंक रखना पड़ेगा फॉर गेटिंग दिस कॉलेज। असली आप इस कॉलेज को टारगेट कर रहे हो कोई भी ब्रांच के साथ तो 3000 के अंदर अगर आपका रैंक है तो मोस्ट प्रोबेबली इस कॉलेज में आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो ये थे इंडिया के 12 ऐसे engineering college जिनकी फी स्ट्रक्चर काफी कम थी और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काफी गजब का। ऐसे ही कंटेंट हम आप तक डिलीवर करेंगे, उसके लिए ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करो और CollegeTpoint का एप्लीकेशन जाके ट्राई करो, क्योंकि वहां पे आपको आपके रैंक पे स्पेशलाइज क्या-क्या मिल सकता है सारी चीजें डिटेल्ड वहां पे पता चलती है। तो डेफिनेटली जाके डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में।